Assalamualikum Everyone. आज की वीडियो के अंदर हम आईलिड के डायग्नोस्टिक पॉइंट्स को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं दैट इज़ नंबर वन हमारे पास आ जाता है क्लेजियन। क्लेजियन को मेबोबियन सिस्ट भी कहते हैं और साथ ही साथ इसको टार्सल सिस्ट भी कहते हैं, तो ये भी आपने याद रखना है। ये क्या होता है हमारे पास, इसके अंदर क्या होता है, ग्रेजुअली आपके पास पेनलेस स्वेलिंग होती है। मोस्ट कॉमनली आपके पास अपर आईलिड पर होती है, क्योंकि हमारे पास जो मेबोबियन ग्लैंड होते हैं वो मोस्ट कॉमन जो होते हैं हमारे पास जो न्यूमरस होते हैं वो अपर आईलिड पर मौजूद होते हैं, लोअर पर भी हो सकते हैं लेकिन ज़्यादातर आपके पास अपर आईलिड पर मौजूद होता है। क्या होता है जी, उसका आपके पास क्रॉनिक सिसाइल इन्फ्लामेटरी लिपोग्रेन्युलोमा बन जाता है, जिसको हम कहते हैं जी आपके पास क्लेजियन बन गया इन द अपर आईलिड। ठीक है, ये क्या होता है, इसके अंदर कंजक्टाइवा जो होता है हमारे पास रेड हो जाता है, पर्पल हो जाता है, आपके पास नोड्यूल फील होता है जब आप इसको पालपेट करके देखते हैं। ठीक है जी, और जब ये आपके पास इसकी अपीयरेंस जब होती है, ये फ्लैशी अपीयरेंस होती है जब रप्चर हो जाता है, और इसकी ट्रीटमेंट जो होती है वो हम वर्टिकल इंसीजन एंड क्यूरिटेज से करते हैं। आपके पास इस तरह से जब आईलिड होता है इस तरह से, और ये इस तरह से आपके पास ये मेबोबियन आपके पास ग्लैंड्स और उसके जो डक्ट्स हैं वो मौजूद होती हैं। ठीक है, कहीं पर भी एक डक्ट के अंदर आपके पास इस तरह से लिपोग्रेन्युलोमा बन जाता है, किसी भी एक डक्ट के अंदर बन जाता है। ठीक है, उसके बाद हम क्या करते हैं, हम एक क्यूरिटेज एक होता है हमारे पास इंस्ट्रूमेंट, इस तरह से इसके ऊपर रखते हैं। हम जब क्यूरिटेज को उसके ऊपर रखते हैं और साथ ही हम देते हैं जी इंसीजन, तो हम एक वर्टिकल इंसीजन देते हैं क्योंकि हमारे पास मेबोबियन ग्लैंड्स होते हैं वो वर्टिकली प्रेजेंट होते हैं और उसकी डक्ट्स वर्टिकली प्रेजेंट होती हैं, तो हम हमेशा वर्टिकल इंसीजन देते हैं और उसकी इंसीजन ड्रेनेज कर लेते हैं। तो ये आपके पास ट्रीटमेंट होता है। जो हमारे पास सेकंड है वो देख लेते हैं जी। हमारे पास सेकंड है जी हर्डोलियम एक्सटर्नम यानी स्टाया। तो हर्डोलियम एक्सटर्नम को आपने ईजी के निमोनिक से याद रखना है, यानी एक्सटर्नम के अंदर आपके पास जीस एंड मोल का ग्लैंड इन्वॉल्व होगा। ठीक है, ये आपके पास क्या होगा, ये आपके पास पेनफुल होना है, टेंडर होना है, रेड होनी है, आपके पास स्वेलन आईलिड होनी है, आपके पास इन्फ्लामेशन होनी है जीस एंड मोल ग्लैंड की, और आपके पास पस जो है वो पॉइंट्स टूवर्ड करेगी नियर द लिड मार्जिन। आपके पास जो क्लेजियन होता है ये इस तरह से अगर आपकी आईलिड है, ठीक है जी, ये आपके आई लैशेज हैं, इस तरह से ये आपकी आईलिड है, तो आपके पास जो क्लेजियन होता है वो थोड़ा सा away from the lid margin होता है, लेकिन जो आपके पास हेडोलियम एक्सटर्नम यानी स्टाया होता है वो तो वो नियर द आपके पास लिड मार्जिन इस तरह से मौजूद होता है। तो आपने ये डिफरेंस भी याद रखना है। थर्ड देखें जी, we have the hordeolum internum. Hordeolum internum को आपने याद करना है जी I am के निमोनिक से। ठीक है जी, इंटरनम के अंदर आपके पास मेबोबियन ग्लैंड की हमारे पास इन्फ्लामेशन होगी। क्या होगा जी, ये भी पेनफुल है, रेड है, स्वॉलन है, टेंडर होगा, आपके पास एक एब्सेस बनी होगी, ठीक है, जो सेकेंडरीली आपके पास इन्फेक्टेड क्लेजियन हो सकता है, आपके पास पस अपेयर होगी एज द येलो स्पॉट जो शाइनिंग करेंगे थ्रू द कंजक्टाइवा। ये आपके पास मोर पेनफुल होगा देन द स्टाया, तो ये आपने याद रखना है।
फोर्थ हमारे पास जो डायग्नोस्टिक पॉइंट है that is ulcerative blepharitis. Ulcerative blepharitis के अंदर आपके पास क्या होता है, आपके पास इन्फ्लेम्ड लिड के मार्जिन्स हो जाते हैं जिसकी वजह से आपके पास इरिटेशन होती है, लैक्रिमेशन होती है, फोटोफोबिया होता है, आपके पास येलो पस हो-, पस होती है जो आपके पास ड्राइड अप हो जाती है in the form of crust, तो आपके पास क्रस्ट बना देती है और जो आपके आई लैशेज होते हैं वो मेटेड टुगेदर हो जाते हैं, वो ग्लूड टुगेदर हो जाते हैं और जब हम उसको क्रस्ट को रिमूव करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर आपके पास ब्लीडिंग अल्सर्स नज़र आते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके पास अल्सरेटिव ब्लेफराइटिस के। फिफ्थ वाला देखें जी, हमारे पास है जी स्क्वेमस ब्लेफराइटिस। स्क्वेमस ब्लेफराइटिस के अंदर क्या होता है जी, आपके पास डिपोजिशन हो जाती है वाइटिश मटेरियल की एट the lid margin. आपके लिड मार्जिन पर वाइटिश मटेरियल जो है वो डिपॉजिट हो जाता है। शाइनी वैक्सी अपीयरेंस होती है आपके पास आईलिड के मार्जिन की। डेंड्रफ लाइक आपके पास डिस्क्वेमेटेड आपको जो एरिया है वो नज़र आता है, ठीक है। वो जो येलो ग्रीजी फाइन फ्लेक्स होते हैं और आपके पास स्केल्स होते हैं ऑन the lid margin, और इसके अंदर आपके पास कोई ब्लीडिंग नहीं होती, यानी कोई ब्लीडिंग अल्सर्स मौजूद नहीं होते जैसा कि अल्सरेटिव ब्लेफराइटिस में होते हैं। सिक्स देखें जी, we have the meibomianitis, यानी आपके पास पोस्टीरियर ब्लेफराइटिस होता है। इसके अंदर क्या होता है, आपके पास बर्निंग सेंसेशन होती है due to the lipid secretion. Lipid ज़्यादा होने की वजह से आपके पास होती है जी बर्निंग सेंसेशन, क्योंकि मेबोमियन ग्लैंड जो होता है वो आपके पास लिपोग्रेन्युलोमा बनाता है, यानी आपके पास लिपिड सिक्रीशन कराता है, तो लिपिड की वजह से आपके पास यानी फैट की वजह से आपके पास बर्निंग सेंसेशन होती है आई के अंदर। वाइट फ्रॉदी आपके पास सिक्रीशन होती है लिड के मार्जिन पर, ठीक है जी। ऑरिफिस जो होती हैं आपके पास मेबोमियन ग्लैंड की, जब उसको हम पाउट करते हैं तो वहाँ पे आपके पास ऑयल ग्लोब्यूल्स नज़र आते हैं, इवर्ट करते हैं तो हमें येलो शाइनी लाइंस नज़र आती हैं on the tarsal conjunctiva. Seventh देखें जी, we have the phthiriasis palpebrarum. इसके अंदर क्या होता है, ये आपके पास कोई एक, अ, इंसेक्ट होता है जो हमारे पास निट्स और एग्स वगैरह दे देता है, जिसकी वजह से हमारे पास इरिटेशन इचिंग होती है। वो बाद में निट्स एंड एग्स जो हैं वो एडल्ट लाइफ्स के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं और वो एडहेरेंट कर जाते हैं आई लैश के साथ, और जो ब्लड स्टेन्ड डेब्रिस बना देते हैं आपके, और ये मोस्ट कॉमनली सेक्सुअल एक्टिविटी की वजह से होता है। और इसको हम कैसे रिमूव करते हैं, या तो हम ट्रिम कर देते हैं आई लैशेज़ को जो इतना कॉमनली इस्तेमाल नहीं होता, या हम फोर्सेप्स के ज़रिए से उसको रिमूव करते हैं। इस तरह की हम डिफरेंट ट्रीटमेंट करते हैं। एट्थ नंबर पे देखें जी, we have the trichiasis. Trichiasis के अंदर क्या होता है कि आपके पास मिसडायरेक्शन ऑफ आपके पास eye lashes towards the globe हो जाते हैं। जब आपके पास इस तरह से ये आई लैशेज जो ऊपर जाने थे आपके वो कॉमनली नीचे को आ जाते हैं, तो वो आपके ग्लोब के साथ लगते हैं, ग्लोब के साथ लगते हैं तो आपके पास फॉरेन बॉडी सेंसेशन होती है, लैक्रिमेशन होगा, फोटोफोबिया होगा, कंजक्टाइवा की रेडनेस की मोसिस हो जाएगा, कॉर्नियल अल्सर्स बन जाएंगे, आपके पास एपिथेलियल डिफेक्ट्स होंगे। नाइन्थ पे देखें, we have the entropion. Entropion के अंदर क्या होता है कि आपका जो लिड का मार्जिन है वो अंदर की तरफ इवर्ट हो गया है, तो इसको हम इंट्रोपियोन कहते हैं। इसके अंदर भी सेम कंडीशन आएगी, जब अंदर की तरफ इवर्ट हो जाएगा तो लैशेज जो है आपके ग्लोब के साथ लगेंगे, तो आपको ट्रिकियसिस लाइक सिम्टम आएंगे, यानी आपको लैक्रिमेशन, फोटोफोबिया, कंजक्टाइवा की redness, corneal ulcer, foreign body sensation, इस तरह के सिम्टम्स आएंगे। आपका लिड का मार्जिन जो है वो टर्न कर गया है इनवर्ड, आपके लैशेज जो है वो ग्लोब को टच करेंगे, इस वजह से हमारे पास रबिंग होगी कॉर्निया और कंजक्टाइवा की, तो उनके ऊपर अल्सरेशन हो सकती है और इन्फ्लामेशन हो सकती है। टेंथ देखें, we have the ectropion. Ectropion क्या होता है कि आपका जो लिड का मार्जिन है वो बाहर की तरह इवर्ट कर गया है, तो इसके अंदर क्या होता है, आपके पास एक्सपोजर केराटाइटिस हो सकता है, एक्जिमा हो सकता है, डर्मेटाइटिस हो सकता है, आपके पास कंजक्टाइव, कंजक्टिवाइटिस हो सकता है। इसके हमारे पास तीन तरह के ग्रेड्स हैं, ग्रेड वन है, ग्रेड टू है एंड ग्रेड थ्री है। जो ग्रेड वन होता है उसके अंदर आपका सिर्फ पंक्टम इवर्ट हुआ हुआ है। जो आपका ग्रेड टू है उसके अंदर आपका पाल्पेब्रल कंजक्टाइवा भी विजिबल हो गया है। जो आपका ग्रेड थ्री होता है उसके अंदर फॉर्निकल कंजक्टाइवा भी विजिबल हो गया है। तो आपने याद रखना है, फर्स्ट के अंदर पंक्टम है, सेकंड के अंदर आपके पास पाल्पेब्रल कंजक्टाइवा है एंड थर्ड में आपके पास फॉर्निकल कंजक्टाइवा भी विजिबल हो गया। फोर्टीन देखें, we have the ptosis. Ptosis क्या होता है कि आपकी जो लिड है इस तरह से नॉर्मली लिड होती है, तो लिड जो है वो नीचे को ड्रूप डाउन कर गई है, यानी अब वो इतनी ज़्यादा ड्रूप डाउन हो गई है तो आपकी आप आई लैशेज जो हैं वो बिल्कुल नीचे आ गई हैं। अब आपका जो लिवेटर पाल्पेब्रल मसल है वो या तो डिफेक्टिव हो गया या उसकी नर्व सप्लाई डिफेक्टिव हो गई है, उसकी वजह से आपका जो है आईलिड ड्रूप डाउन कर गई है। तो ये आपके पास कॉस्मेटिक डिसफिगरिंग भी हो सकता है, ये आपके पास एम्ब्लाइपिया करा सकता है, स्क्विंट करा सकता है, आपके पास एबनॉर्मल हेड पोस्चर कराएगा, ठीक है, जिसकी वजह से आप देखने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हमारे पास आ जाता है जी फिफ्टीन वाला आपके पास जो इंपॉर्टेंट हमारे पास डायग्नोस्टिक पॉइंट है, that is pyogenic granuloma. ये क्या होता है, ये आपके पास पेनफुल पिंकिश पेडंकुलेटेड हो सकता है या सिसाइल हो सकता है। पेडंकुलेटेड का मतलब है कि इस तरह से हेड और नेक होगा, सिसाइल का मतलब है कि डायरेक्टली वो इस तरह से अटैच होगा सरफेस के साथ, ठीक है। ये मे भी आपके पास ब्लीड करेगा आफ्टर the minor trauma, ठीक है, ये आपके पास ट्रॉमा के बाद ब्लीड करेगा। फास्ट ग्रोइंग इसके पास वेस्कुलराइज्ड प्रोलिफरेशन होगी जो ग्रैनुलोमेटस टिश्यू बनाएगी, तो ये पायोजेनिक ग्रैन्युलोमा आपके पास फॉर्म हो सकता है आईलिड पर। उसके बाद हमारे पास सिक्सटीन जो डायग्नोस्टिक पॉइंट है that is केराटोकैंथोमा। इसके अंदर क्या होता है, आपके पास फर्म पिंकिश जो है इंड्यूरेटेड नोड्यूल्स बनते हैं जिसके अंदर कवर्ड होता है हमारे पास केराटिन के साथ, तो इसको हम कहते हैं जी केराटोकैंथोमा, ये आपने याद रखना है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है जी seventeen, that is the capillary haemangioma. ये आपके पैथो के अंदर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपने इसको याद रखना है। इसके अंदर क्या होता है, आपके पास पिंकिश, अ, रेड लीजन्स बन जाती हैं जो ब्लांच करती हैं विद the pressure. जब भी हम उनके ऊपर प्रेशर इस तरह से अप्लाई करते हैं तो वो ब्लांच कर देती हैं, यानी वो आपके पास डिम कलर की हो जाती हैं, वाइटिश हो जाती हैं, स्वेल करती हैं when the infant cries. ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है और develop during the first year of life और starts to regress during the second year of life, ठीक है। और ये मोस्ट कॉमन होती है फीमेल्स में, और जब बच्चा क्राई करता है तो ये ज़्यादा स्वेलन अप हो जाती हैं, तो ये आपने इसका एमसीक्यू पॉइंट याद रखना है।
एटीन जो हमारे पास डायग्नोस्टिक पॉइंट है आईलिड का, that is ज़ैंथेलास्मा। इसके अंदर क्या होता है, ये आपके पास बायलेटरल कंडीशन है, अपीयर होती है स्लाइटली रेज्ड क्रीमी येलोइश आपके पास प्लेक्स लाइक लीजन्स बनती है। मोस्टली आपके पास नियर होती है मीडियल कैंथस के और ये मिडल एज वुमेंस के अंदर होती है विद हाइपरलिपिडीमिया। जिनको हाइपरलिपिडीमिया होता है उनके अंदर मोस्ट कॉमनली होती है। और इस तरह से ये जो आपका मीडियल कैंथस होता है, ये आपका आईबॉल है, तो उसके अंदर मोस्ट कॉमनली यहाँ पर बनती है और इस तरह से लिपिड की थोड़ी सी सिक्रीशन होती है। इसकी पिक्चर बुक में बहुत अच्छी बनी हुई है, आपने वो ज़रूर देखनी है। उसके बाद नाइनटीन देखें जी, वी हैव द न्यूरोफाइब्रोमा। इसके अंदर क्या होता है, आपके पास थिकन्ड नर्व हो जाती हैं जो आपके पास फेल्ट होती हैं थ्रू द स्किन, आप स्किन से उसको फेल्ट कर सकते हैं और हार्ड आपको कॉर्ड्स नज़र आती हैं, ठीक है। ये आपके पास बिनाइन नर्व शीथ ट्यूमर कर सकती हैं और यूजुअली आपके पास प्लेक्सीफॉर्म टाइप होती है, मोस्ट कॉमनली प्लेक्सीफॉर्म टाइप होती हैं और फाउंड करती हैं with the neurofibromatosis type one के साथ। ट्वेंटियथ पे देखें, we have the basal cell carcinoma. Basal cell carcinoma जो होता है वो आपके पास मोस्ट कॉमन आपके पास कार्सिनोमा है। इसकी तीन टाइप्स होती हैं, आपके पास नोड्यूलर है, अल्सरेटिव है और आपके पास स्क्लेरोजिंग है। तो इनको हम वन बाय वन पढ़ते हैं। आपके पास जो नोड्यूलर है उसके अंदर क्या होता है, आपके पास अपेयर होता है as shiny firm indurated nodule बनता है इसके अंदर with the blood vessel on its surface और ये मोस्ट कॉमन टाइप है नोड्यूलर। उसके बाद आपके पास आ जाती है जी अल्सरेटिव टाइप। अल्सरेटिव टाइप के अंदर क्या होता है कि आपके पास नोड्यूलर लीजन डेवलप होती है और आपके पास सेंट्रल अल्सरेशन होता है और रेज्ड आपके पास रोल्ड एजिस होते हैं with the dilated blood vessels जो आपके पास most commonly over the lateral margin होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके पास एमसीक्यू है कि रेज्ड रोल्ड एजिस होती हैं, आपके पास सेंट्रल अल्सरेशन होती है तो आपके पास कौन सा कार्सिनोमा है, बेजल सेल कार्सिनोमा है। ये आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, इसको आपने याद रखना है। ट्वेंटी टू देखें जी, we have the basal cell carcinoma जो हमारे पास स्क्लेरोजिंग टाइप है। स्क्लेरोजिंग के अंदर क्या होता है, ये आपके पास फ्लैट होती है, इंड्यूरेटेड प्लैक्स बनते हैं ड्यू टू द इन्फिल्ट्रेशन, ठीक है, आपके पास इसके अंदर इन्फिल्ट्रेशन होती है। ये मोर एग्रेसिव होता है than that of the nodular and ulcerative type. ये आपके पास अकर करता है लेटरली बीनीथ द एपिडर्मस और impossible to trace the margin of the tumour. इसके अंदर हम मार्जिन को ट्रेस नहीं कर सकते जैसा कि हम अल्सरेटिव टाइप के अंदर कर सकते थे। फर्दर हम डिस्कस कर लेते हैं जी squamous cell carcinoma. Squamous cell carcinoma आपके पास अराइज होता है बाय द एक्टिनिक केराटोसिस या डिनोवो हो सकता है आपके पास। इसकी भी हमारे पास तीन टाइप है, आपके पास बुवेंस है, आपके पास नोड्यूलर है एंड आपके पास अल्सरेटिव है। तीनों के अलग अलग फीचर्स हम देख लेते हैं। जो आपके पास बुवेंस होता है उसके अंदर क्या होता है, अपेयर होता है एज द रफंड, आपके पास स्केली एरिथमेटस होता है, हाइपर केराटोटिक होता है और आपके पास शार्पली डिमार्केटेड प्लेक्स बनते हैं इसके अंदर। जो कि आपके पास नोड्यूलर होता है उसके अंदर हाइपर केराटोटिक नोड्यूल्स नज़र आते हैं, जो आपके पास अल्सरेटिव होता है उसके अंदर आपके पास अल्सर अपेयर होता है having the red base with sharply defined indurated and everted borders, तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट पे we have the 27 diagnostic point that is sebaceous gland carcinoma. Sebaceous gland carcinoma जो है आपके पास पैथोलॉजी एक की वजह से होता है, दैट इज़ क्लेजियन। और ये भी एक आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट डायग्नोस्टिक पॉइंट है, आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट है, ये आपके पास यूएचएस के पास पेपर में कई बार आ चुका है, तो आपने ये एमसीक्यू याद रखना है कि किस पैथोलॉजी से ये रिलेट करता है, तो दैट इज़ क्लेजियन। अराइज करता है फ्रॉम द मेबोबियन ग्लैंड, क्योंकि क्लेजियन भी मेबोबियन ग्लैंड से करता है और ये भी मेबोबियन ग्लैंड से करता है। मे भी अराइज हो सकता है जीस से भी, बस most commonly upper tarsal plate पर होता है क्योंकि meibomian gland upper tarsal plate पर मोस्ट कॉमनली मौजूद होते हैं। उसके बाद हमारे पास सेबेशियस कार्सिनोमा भी दो तरह, दो तरह का होता है। हमारे पास एक नोड्यूलर टाइप है इसकी और एक हमारे पास स्प्रेडिंग टाइप है। नोड्यूलर टाइप के अंदर क्या होता है कि हमारे पास अपेयर होता है as the decrease painless nodule, जैसे कि हमारे पास क्लेजियन भी पेनलेस था तो ये भी क्लेजियन होता है, ये भी पेनलेस होता है और ये मिमिक करता है आपके पास क्लेजियन को, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, ये आपने याद रखना है कि कौन सी पैथोलॉजी से रिलेट करता है, तो दैट इज़ क्लेजियन। उसके बाद आपके पास स्प्रेडिंग टाइप आ जाती है जो अपेयर होती है as the diffuse thickening of the eyelid due to the infiltration into the dermis, और ये मिमिक करती है आपके पास क्रॉनिक ब्लेफराइटिस को। ये आपने याद रखना है कि जो आपके पास नोड्यूलर टाइप है वो क्लेजियन का करती है और जो स्प्रेडिंग टाइप है वो आपके पास क्रॉनिक ब्लेफराइटिस को मिमिक करती है।